Haryana के सभी दफ्तर और दुकानें प्रत्येक शनिवार और रविवार को रहेंगी बंद। एसेंशियल्स आइटम की दुकानों की रहेगी छूट। Haryana के गृह मंत्री अनिल विज ने ट्वीट कर दी जानकारी। सैदपुर गाँव से प्रशासन ने हटाया अवैध कब्जा, पुलिस भी रही मौजूद। सैदपुर गाँव में प्रशासन द्वारा चार बीघा जमीन पर हुए अवैध कब्जे को शुक्रवार को हटवाया गया। यहाँ पर पंचायत द्वारा प्रस्तावित नॉलेज सेंटर बनाया जाएगा। शुक्रवार को भारी पुलिस बल की मौजूदगी में उक्त कार्यवाही को अंजाम दिया गया। ड्यूटी मजिस्ट्रेट बीडीपीओ नरेश छिक्कारा भी इस दौरान मौजूद रहे। कार्यवाही के दौरान किसी प्रकार का कोई विरोध सामने नहीं आया। अवैध कब्जे से मुक्त करवाई गई जमीन पर नॉलेज सेंटर का निर्माण करवाया जाएगा, जहां पर ग्रामीणों को सरकारी योजनाओं से संबंधित सभी प्रकार की जानकारी मुहैया करवाई जाएंगी। इसके साथ ही युवाओं को विभिन्न किताबें यहां पर पढ़ने को मिलेंगी। गांव सरपंच धर्मेंद्र का कहना है कि जल्द ही यहां पर निर्माण कार्य की शुरुआत कर दी जाएगी। शेड्यूल के मुताबिक बिजली न देने पर भड़के सिसाना गांव के ग्रामीण, कहा उन्होंने दी है फ्री में जमीन, पूरी बिजली दे निगम। सिसाना गांववासी शुक्रवार को खरखुदा के बिजली निगम कार्यालय में पहुंचे और गांव के शेड्यूल के मुताबिक बिजली आपूर्ति न होने पर नाराजगी जाहिर की। ग्रामीणों ने थाना कला गांव की तर्ज पर बिजली निगम को मुफ्त में पावर हाउस के लिए दी गई जमीन के बदले पूरी बिजली देने की मांग की है। शुक्रवार को गांव सिसाना एक व दो के ग्रामीण एकत्रित होकर बिजली निगम कार्यालय में पहुंचे और गांव में बिजली आपूर्ति की मौजूदा स्थिति पर नाराजगी व्यक्त की। ग्रामीणों ने कहा कि लंबे समय से गांव में बिजली की निर्धारित आपूर्ति नहीं हो रही है। निगम अपनी मर्जी पर किसी भी समय बिजली काट लेता है, जिससे उन्हें सीधे तौर पर परेशानी हो रही है। ग्रामीणों ने इस दौरान कहा कि उनकी तरफ से गांव में पावर हाउस का निर्माण करने के लिए मुफ्त में बिजली निगम को जमीन दी गई है, लेकिन इसके बावजूद भी उन्हें बिजली कटों का सामना करना पड़ रहा है। ऐसे में वे चाहते हैं कि उन्हें पर्याप्त बिजली मुहैया करवाई जाए। इसके साथ ही गांव की खस्ता हालत बिजली लाइन में सुधार करने के साथ ही ट्रांसफार्मरों को भी मरम्मत कराई जाए। ग्रामीणों ने बिजली निगम से मांग की है कि दिन में चार घंटे व रात को बारह घंटे बिजली मुहैया करवाई जाए। इस मौके पर ग्रामीण विक्की, सुरेंद्र, राजकुमार, मुन्नी, राधेश्याम सहित भारी संख्या में ग्रामीणों ने हिस्सा लिया। कोविड 19 कोरोना वायरस के उनचास नए पॉजिटिव केस किए गए दर्ज। कोरोना वायरस के पॉजिटिव मरीजों का कुल आंकड़ा हुआ 3721। नए कोरोना पॉजिटिव मरीजों में 14 महिला मरीज भी सम्मिलित। उपायुक्त श्यामलाल पुनिया ने कहा कि सोनीपत में शुक्रवार को सायंकाल तक कोविड 19 कोरोना वायरस के उनचास नए पॉजिटिव केस दर्ज किए गए हैं, जिनमें 14 महिला मरीज भी सम्मिलित हैं। नए मामलों के साथ ही अब जिला में कोरोना वायरस के पॉजिटिव मामलों का कुल आंकड़ा बढ़कर 3721 हो गया है। संक्रमित व्यक्ति की हुई मृत्यु, कोरोना मृतकों का कुल आंकड़ा हुआ इकतालीस। उपायुक्त श्यामलाल पुनिया ने कहा कि शुक्रवार को कोविड 19 कोरोना वायरस से संक्रमित एक व्यक्ति की मृत्यु दर्ज की गई है। उन्होंने बताया कि भरतपुरी काठ मंडी निवासी रामकरण मित्तल कोरोना वायरस से पीड़ित थे, जिनकी आयु 75 वर्ष थी। उन्होंने कहा कि अब जिला में कोरोना मृतकों का कुल आंकड़ा इकतालीस हो गया है।